दोस्तों, आज जिस फ्लैट दिखाने जा रहा हूँ ये AURIS SERENITY में अट्ठावन फ्लोर पे है, ये अट्ठावन माले पे है और थ्री बी एच के की प्रॉपर्टी है जो सेल करना है। ये मेरे मित्र हैं, उनका ही ये फ्लैट सेल करना है। तो मैं फ्लैट फ्लैट का पैटर्न दिखा देता हूँ, आप देख लीजिए। इसका व्यू बहुत खूबसूरत है चारों साइड से और अट्ठावन माले पे है तो आप समझ ही सकते हैं कि ब्लॉकेज तो किधर से आएगा नहीं, क्योंकि आसपास अट्ठावन स्टोरी टावर तो है ही नहीं। ये इसका एक पॉकेट बालकनी है और यहाँ से ये आपको खाड़ी का व्यू आ रहा है, लेकिन खाड़ी बहुत इतना छोटा दिखता है आपको, नदी के टाइप का, माने यही जाके आगे समंदर में आपको मिलता है। और ये पूरा का पूरा आपको यहाँ से व्यू मिल रहा है। ये आप देख सकते हैं बीस माले, तीस माले, पच्चीस माले, आठ माले का टावर तो आपको छोटे छोटे खिलौने जैसे दिख रहे हैं। आगे मैं आपको लेके चलता हूँ, अंदर किस टाइप का फ्लैट है वो पूरा दिखाता हूँ। उसके बाद खरीदने के लिए आप हमें फोन करें। मेरे नीचे नंबर पे करीबन साढ़े चार करोड़ के आसपास इसका प्राइस है, वो हम बैठ के बात कर सकते हैं। अभी मैं आपको हॉल से कनेक्टेड ये किचन है, किचन भी proper service platform, gas platform, अच्छा इन्होंने स्ट्रक्चर दिया है। और स्टार्ट में आपको डबल डोर फ्रिज का स्पेस दिया हुआ है। अब वैसे तो थ्री बी एच के का प्रॉपर्टी है, यहाँ पे अपने हिसाब से कोई भी लेगा तो काम करेगा ही। अभी जो आपको मिलने वाला है वो मैं आपको दिखा रहा हूँ। ये आप आते हैं तो, तो पहला कॉमन वॉशरूम मिल रहा है जिसमें वॉश बेसिन, कमोड वगैरह दिया हुआ है। इसके बाहर एक आपको यूटिलाइज के लिए, यूटिलिटी के लिए एरिया मिल रहा है जहाँ पे आप वॉशिंग मशीन रख सकते हैं, कुछ एक्स्ट्रा चीज़ आप रखना चाहें तो रख सकते हैं। ये जगह आपको यूटिलाइज करने के लिए दिया जा रहा है। अभी हम इसका बेडरूम देखते हैं किस टाइप का है। इसका हॉल काफ़ी स्पेशियस है, स्क्वायर में दिया हुआ है। ये इसका पहला बेडरूम है। पहला बेडरूम इसका मास्टर बेडरूम है जो मैं आपको दिखा रहा हूँ। इसके बाद कॉमन बेडरूम किस टाइप का है वो भी मैं दिखाता हूँ। यहाँ का वाह, इसका आप देख सकते हैं व्यू इसका बहुत ही ब्यूटीफुल है दोस्तों। ये मास्टर बेडरूम का वॉशरूम है, वॉशरूम का पैटर्न आप देख लें। वैसे इसमें मेरे पास दो तीन फ्लैट है सेल करने के लिए। टू बी एच के भी हमारे पास सेल के लिए है, थ्री बी एच के भी है और और डिफरेंट डिफरेंट फ्लोर पे। ये फ्लैट मैं दिखा रहा हूँ, ये हमारे मित्र हैं, उनका ही है। ये कुछ यूटिलाइज एरिया भी एक अलग से मिलता था, मिल जाता है आपको। ये वॉश बेसिन वगैरह तो बिल्डर लगा के दे रहे हैं। वैसे तो आप अगर खरीदेंगे ऑब्वियस है कि आप अपने हिसाब से काम तो करेंगे ही, अगर नहीं भी करना चाहे तो आप फर्नीचर करके ले सकते हैं। बहुत सारे लोग मैं देखता हूँ कि पूरा इंटीरियर नहीं करते, तो ऑलमोस्ट बिल्डर ने इतना काम करके दिया है कि आपको ज़्यादा सिविल वर्क करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी।
अब मैं आपको दूसरा बेडरूम दिखा रहा हूँ कि किस टाइप का है वो आप देख लें। इसमें वॉक इन वार्डरोब का जगह भी आपको मिल रहा है। वॉक इन वार्डरोब एक नया कंसेप्ट है आज के जो फ्लैट्स बन रहे हैं उसमें कि जहाँ पे आपका वॉशरूम यानी बाथ एरिया, टॉयलेट एरिया है, वहीं पे ही आपको मिल जाता है वार्डरोब। बेडरूम के अंदर आपको आना नहीं पड़ता है। अभी मैं आपको इसका ये पूरा स्पेस दिखा रहा हूँ बेडरूम का, और इसमें वॉक इन वार्डरोब का क्या कंसेप्ट है वो दिखा रहा हूँ। ये आप जब यहाँ से आते हैं तो ये आपको वॉक इन वार्डरोब मिल रहा है, यहाँ पे कबर्ड बन जाएगा और इसमें सारे कपड़े वगैरह आ जाएंगे और इधर आपको वॉशरूम मिल रहा है। इसमें आप बाथ टब लगाना चाहें तो अपने हिसाब से काम करके आप लगा सकते हैं। बिल्डर ने ये स्पेस दिया है आपको यूज़ करने के लिए। ये आपको मास्टर बेडरूम है और सामने आपको वॉक इन वार्डरोब का स्पेस दिया हुआ है। ये पूरा वार्डरोब का स्पेस आप यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद फिर आपको ये पूरा बेडरूम का स्पेस मिलता है। आप छः बाई सात का या छः बाई छः का बेड रखने के बाद भी आप एक अंदाज़ा लगा सकते हैं कितना ह्यूज स्पेस आपको पूरे बेडरूम में मिलता है। अभी इसका दूसरा देखते हैं दोस्तों, दूसरा बेडरूम किस टाइप का है। ये इसका दूसरा मास्टर बेडरूम है। ये मैं विंडो के साइड आपको लेके जा रहा हूँ। यहाँ से जो आपको व्यू मिल रहा है आप देख सकते हैं कितना ज़बरदस्त व्यू मिल रहा है। एयर वेंटिलेशन वगैरह, सनराइज सनसेट वगैरह सब कुछ यहाँ से आपको दिखता है। और वैसे तो MALAD वेस्ट का सबसे ऊंचा टावर है ये। इसके कंपेरन कंपैरिजन में अभी कोई टावर यहाँ पे बना नहीं है। ये इसका मास्टर बेडरूम का वॉशरूम है। इसमें बाथ एरिया को ग्लास में कवर किया हुआ है, आप देख सकते हैं बाथ एरिया को कवर किया हुआ है। और मैं बाहर लेके चलता हूँ। बेडरूम इसका बहुत बढ़िया स्पेस दिया हुआ है। सात बाई सात का भी अगर आप बेड डालते हैं ना तो एक अच्छा खासा आपको जगह मिलता है यूज़ करने के लिए। ये इसका पूरा का पूरा स्पेस है थ्री बी एच के का। ये मैंने दिखा दिया आपको इसका common washroom, first master bedroom. इसका एक प्लस पॉइंट दोस्तों आप ये समझ लें, तीनों का तीनों मास्टर बेडरूम दिया हुआ है। इसमें कॉमन बेडरूम का कोई कंसेप्ट है ही नहीं। जितने जो लग्जरियस सेगमेंट में प्रॉपर्टी होती है ना उसमें सब जगह आपको मास्टर बेडरूम वाला ही फ्लैट मिलता है, उसमें कॉमन बेडरूम का कंसेप्ट नहीं मिलता।
इधर से अंदर साइड से आप आते हैं तो ये आपको बहुत ही खूबसूरत व्यू मिल रहा है। अट्ठावन माले से, अट्ठावन फ्लोर से ये आपको व्यू मिल रहा है। अभी मैं आपको लेके चलता हूँ बाहर सूर्य का स्पेस। डोर के बैक साइड में आपको सूर्य का स्पेस मिल रहा है, मैं दिखाता हूँ। ये इसका सूर्य का स्पेस है और काफ़ी बढ़िया। और ये पूरी के पूरा इसका पैसेज है, फायर एग्जिट पॉइंट यानी कि स्टेयरकेस है ये इसका। आप देख सकते हैं ये इसका स्टेयरकेस है। और लिफ्ट इसमें सारे शिंडलर कंपनी के हाई स्पीड लिफ्ट से मेंटेन किया हुआ है। मैं पूरा आपको इसका पैसेज दिखा रहा हूँ, काफ़ी ब्रॉड पैसेज इन्होंने बनाया है। इसका साइज कितना है, actual price two B H K का, थ्री बी एच के का क्या आएगा, थ्री एंड हाफ यानी फोर बी एच के बोलते हैं उसको, उसका क्या आएगा, ये सब जानने के लिए आप डिस्क्रिप्शन में हमारा नंबर रहेगा, आप हमें फ़ोन करें, वहाँ पर हम बता देंगे क्या प्राइस वगैरह आएगा, ऊपर से क्या एक्सपेंस आएगा, पूरा पैकेज क्या आएगा, वो सब कुछ मैं आपको फ़ोन पे एक्सप्लेन कर दूंगा। टेंटेटिवली प्राइस तो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में साइज और प्राइस तो डाल दूंगा। कुछ भी डिटेल जानना हो ना तो आप डिस्क्रिप्शन में मेरा नंबर रहेगा और हमें फ़ोन करें, हम बता देंगे आपको वहाँ पे क्या चल रहा है। ओके, नेक्स्ट जो आगे जो हमारा वीडियो है इसमें कंटिन्यू मैं आपको एमिनिटीज़ वगैरह दिखाता हूँ यहाँ पे कैसे क्या है। स्विमिंग पूल दिखा रहा हूँ AURIS SERENITY का। आप देख सकते हैं पूरा का पूरा एक तालाब के माफिक बड़ा सा बनाया है इन्होंने। जितना दोस्तों मैं दिखा पा रहा हूँ आपको वीडियो में दिखा रहा हूँ, एक्चुअल तो आपको फ्लैट देखने आएंगे। अभी ये देख सकते हैं आप सिक्सटी स्टोरी टावर लगभग बनाया है और ये एंटरटेनमेंट के लिए, एंजॉयमेंट के लिए रखा है। और ये किड्स प्ले एरिया है इसका। फुली ग्रीनरी भी बहुत अच्छा मेंटेन किया है इन्होंने। ये sea sitting, sea facing sitting area बनाया है इन्होंने, बहुत अच्छा एक फील दिया है चारों साइड से। अभी मैं आपको लेके चलता हूँ क्लब हाउस। अभी मैं आपको इसका क्लब हाउस का बाहर से सीन दिखा रहा हूँ। ये इसका क्लब हाउस है, senior citizen area, sitting area, ये खूबसूरत डिजाइन के साथ इन्होंने डेवलप किया है। ये इसके बच्चों का खेलने के लिए क्लाइंबिंग रॉक और किड प्ले एरिया है इसका। आप ये देख सकते हैं कि इसका किड प्ले एरिया दिया हुआ है, बहुत ही ब्यूटीफुल।
ये इसका बैंक्वेट हॉल है, लगभग थाउजेंड लोग की कैपेसिटी है इस बैंक्वेट हॉल का और इस सेरेनिटी का जो मैं आपको बता रहा हूँ। ये बच्चों के लिए कैरम एरिया और आप देख सकते हैं उन्होंने छोटा सा गेम जोन, गेम रूम के हिसाब से उन्होंने बनाया है। इसका पूरा का पूरा क्लब हाउस में वेटिंग एरिया है, मैं लेके चलता हूँ आपको ऊपर। क्लब हाउस का इसका जो सेटअप इन्होंने दिया है वो आप देख लें। नीचे का जो सिटिंग एरिया दिया हुआ है और पूरा इसका वर्कआउट का मॉडर्न इक्विपमेंट के साथ में लोग बनाए हैं। मैं जिम्नाशियम आपको दिखा नहीं सकता तो दोस्तों की जिम्नाशियम में वर्कआउट कर रहे हैं ये लोग, इसके लिए मैं दिखा नहीं सकता। ओपन देख सकते हैं, ओपन टेरेस है, ओपन बैंक्वेट है। शादी और बर्थडे वगैरह आप ऑर्गेनाइज करना चाहें तो इजीली कर सकते हैं by the permission of society. बहुत ही खूबसूरत व्यू आपको सी व्यू का फील देता है। आप नीचे स्विमिंग पूल आ रहा है आपका, गार्डन वगैरह डेवलप किया है इन्होंने। इसको सच में आप एक लग्जरियस लाइफस्टाइल बोल सकते हैं। AURIS SERENITY बोलते हो आप अगर AURIS SERENITY में रहते हैं या रहने का लेने का प्लान कर रहे हैं तो अपने आप को बहुत खुशनसीब समझें दोस्तों कि धरती पे अगर स्वर्ग है तो यहीं कहीं है। स्वर्ग का फीलिंग आप यहाँ पे कर सकते हैं बहुत अच्छे तरीके से। ये स्विमिंग पूल नहीं है, ये एक पॉन्ड के टाइम का डिज़ाइन किया हुआ है। स्विमिंग पूल तो जो मैंने आपको दिखाया है वो है। ये इसका खूबसूरत लेक बनाया है, आप देख सकते हैं। इसका जो और इसका डिज़ाइन है और ये क्लब हाउस और ये टावर का एलिवेशन है। ओपन बार और ये सिटिंग एरिया इन्होंने रखा हुआ है, सिटिंग और बार रखा हुआ है। ये इसका बहुत अच्छा प्लांटेशन किया है इन्होंने, वाटर में डिज़ाइन किया है। देख के भी आप समझ सकते हैं कि किस टाइप का इन्होंने बनाया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं एक कपल एंजॉय भी कर रहे हैं। अलग ही फील आता है जब आप इस कॉम्प्लेक्स में अंदर आते हैं तो।
एंट्रेंस लॉबी दिखा रहा हूँ इसका, जो पोडियम से आप एंट्री करते हैं ना, वो एंट्रेंस लॉबी आप देख सकते हैं कितना ब्यूटीफुल डिज़ाइन इन्होंने किया है, एकदम पॉश के हिसाब से। सिक्योरिटी कैबिन, काउंटर, ये वेटिंग एरिया, वाह। ये इसका लिफ्ट आप देख सकते हैं, डबल हाइटेड पूरा का पूरा लॉबी है। डबल हाइटेड लॉबी बनाने में ही एक फ्लैट चले जाता है, बिल्डर को लॉस करना पड़ता है जब डबल हाइट लॉबी बनाते हैं तो। ये आप देख सकते हैं डबल हाइटेड लॉबी इन्होंने बनाया है अंदर थोड़ा वेटिंग के हिसाब से। बहुत ही ब्यूटीफुल एमेनिटीज इन्होंने दिया है हर जगह पे। और इस वाले सेठ क्रिएटर, सेठ डेवलपर हैं ये, बसंत सेठ इनका नाम है। सेरेनिटी का पूरा का पूरा पार्किंग एरिया है, जो एक से सात माले तक आप देखें तो पार्किंग ही पार्किंग दिया हुआ है। आठवें माले पे जो मैंने एमेनिटीज़ दिखाया है वो है, उसके बाद फिर नौवें माले से इसका रेसिडेंशियल स्टार्ट। शाम हो गई है, थोड़ी डार्कनेस सी है, बट आप एक में एक पार्ट आपको पार्किंग का दिखा रहा हूँ, ऐसा तीनों साइड से पूरा का पूरा पार्किंग है ये, तो आप देख सकते हैं, अंदाज़ा आपको मिल जाता है देखने के बाद। इसका पूरा रैंप और पार्किंग का एरिया है जो मैं आपको दिखा रहा हूँ। देख सकते हैं काफ़ी ह्यूज पार्किंग एरिया कवर किया है इन्होंने, और मल्टीपर्पज़ कोर्ट है ये, आप देख सकते हैं ये मल्टीपर्पज़ कोर्ट इतना ज़बरदस्त दिया हुआ है कि सब तरह का गेम आप ऑर्गेनाइज कर सकते हैं। और इतना बड़ा है ना दोस्तों, अभी मैं वीडियो में क्या दिखाऊं आपको, आप एक्चुअल आके देखेंगे तो एक बार पता चलेगा। ये इसका पार्किंग लॉट इन्होंने कवर किया है और ये इसका मेन एंट्रेंस है, मेन एंट्रेंस लॉबी है जो आप देख रहे हैं। बहुत ही ब्यूटीफुल डिज़ाइन इन्होंने दिया है और ये आप डिज़ाइन देख के समझ सकते हैं। ये इसका वेटिंग एरिया एंट्री है और इस सेरेनिटी का, और यहाँ से मेट्रो और लिंक, अपना मेट्रो स्टेशन और लिंक रोड ये बिल्कुल पास में ही है। बिल्डिंग से नीचे उतर के आप वॉकिंग यहाँ से तीन चार मिनट में आप पहुँच जाते हैं मेट्रो स्टेशन लिंक रोड का, और लिंक रोड पे पहुँच जाते हैं। ये इसका एंट्रेंस लॉबी है, कितना ब्यूटीफुल बनाया है इन्होंने और क्या फील दिया है ये आप देख के समझ सकते हैं। MALAD का सबसे बड़ा, सबसे टॉलेस्ट टावर है ये।